जैसा कि आप सभी को पता है कि Bihar Board रिजल्ट को लेकर के काफ़ी ज़्यादा बच्चे चिंतित है कि मेरा रिजल्ट डेट कब आएगा या रिजल्ट कब निकलेगा, तो वो सारा का सारा मैं आपको बताने वाला हूँ। तो अभी जो मैं आपको बताने वाला हूँ भैया Bihar board class tenth matric result के बारे में कि ये रिजल्ट कब आएगा। तो चलिए एक एक करके हम स्क्रॉल करते हैं और आपको मैं बताने की पूरी कोशिश करता हूँ। जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि Bihar Board यहाँ पे देख सकते हैं, बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड की मैट्रिक परीक्षा 2022 में शामिल हुए 16 लाख से अधिक परीक्षार्थियों को अपने रिजल्ट का इंतजार है। टोटल भैया 16 लाख स्टूडेंट जो है वो परीक्षा में शामिल हुए थे, ठीक है। मीडिया रिपोर्टर के अनुसार रद्द किए गए मैथ के पेपर के अलावे बाकी पेपरों की मूल्यांकन प्रक्रिया लगभग पूरी हो चुकी है, ठीक है। बोर्ड द्वारा इस महीने के अंत तक का परिणाम घोषित किए जाने की संभावना है। यदि सब कुछ ठीक रहा तो 30 मार्च, क्या है भैया, 30 मार्च तक क्या है दसवीं परीक्षा के नतीजे जारी किए जाएंगे। और जब जारी कर देने के बाद देखो ये संभावना जता रही कि 30 मार्च तक जारी किए जाएंगे, ये जरूरी नहीं कि 30 मार्च यानी आज के डेट है ना, आज के डेट को जारी किए जाएंगे, है कि नहीं, ये जरूरी नहीं है। अगर सब कुछ ठीक रहा तो कर भी सकते हैं, ये Bihar Board है, कुछ भी हो सकता है, है ना। अब हम आपको आगे बताते हैं कि अगर जारी हो जाने के बाद Bihar Board का ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पे आप check कर सकते हैं, ये आप देख सकते हो, ठीक है। इस पे अगर गूगल पे टाइप करोगे या क्रोम पे तो यहाँ पे जा करके check कर सकते हो। दिया, दिया गया कि Bihar board online dot Bihar dot gov in पे आप क्या कर सकते हो, check कर सकते हो। ये Bihar Board का ऑफिशियल वेबसाइट है, ओके। तो I hope कि आप समझ गए होंगे। देखो चिंता मत करना, ठीक है, जब रिजल्ट आएगा तो भाई रिजल्ट तो आना है ही, है ना, तो टेंशन लेने की क्या ज़रूरत है। तो जब रिजल्ट आ जाएगा तो देख लेना, देखो आ जाए तो ठीक है, नहीं तो फिर।